Hey guys what's up, hope आप लोग अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। एंड आज के इस video में मैं आपसे बात करने वाला हूँ contactor के बारे में। यानी कि आप सभी लोगों को पता चल ही गया होगा कि contactor के रिगार्डिंग एक न्यू प्लेलिस्ट स्टार्ट किया गया है जिसका नाम दिया गया है all about contactor. And back to back आपको contactor के रिगार्डिंग जो है वीडियोस मिलेंगे। तो ये पहला टेक्निकल video है जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ what is contactor. So guys, अगर आप इस video को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखते हो तो what is contactor इस टॉपिक से रिगार्डिंग आपका सभी डाउट्स जो है क्लियर होने वाला है। सो गाइज, एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा video स्टार्ट करने से पहले, अभी तक अगर मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। एंड अगर आपको video अच्छा लगता है तो प्लीज़ video को लाइक करके अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करो। एंड गाइज, आप लोग जो है video को तो वॉच करते हो, लाइक भी करते हो, बट आप लोग कमेंट नहीं करते। आज का ये video जो है आप पूरा देखो एंड video देख के आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो गाइज, अब बात करते हैं what is contactor के बारे में। तो सबसे पहले मैं एक डेफिनेशन बताता हूँ contactor का। A contactor is an electrical device which is used for switching an electrical circuit on or off. So guys, contactor एक हमारा Electrical का डिवाइस है जिसे हम लोग यूज़ करते हैं हमारे Electrical सर्किट को स्विचिंग के केस में, यानी कि अपने Electrical सर्किट को ऑन और ऑफ के केस में हम लोग इन्हें contactor को यूज़ करते हैं। तो ये एक छोटा सा तो डेफिनेशन हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो contactor है ये यूज़ करने का आखिर क्या रीज़न है, इसके बदले हम लोग M P C B या फिर M C C B, M C B का यूज़ क्यों नहीं कर लिए। तो देखो, मेनली इसका दो रीज़न है। पहला रीज़न यह है कि इसे आप किसी भी जगह पे बहुत आसान तरीके से माउंट कर सकते हो, यानी कि किसी भी पैनल पे अगर आपको एक contactor इंस्टॉल करना है तो आप इसे बहुत आसान तरीके से इंस्टॉल कर सकते हो। ओके, एंड दूसरा जो रीज़न है वो है इसका कॉम्पैक्ट साइज। अगर आप एक 9 एम्पियर का contactor देखोगे, एक 18 एम्पियर का contactor देखोगे या फिर 50 एम्पियर का contactor देखोगे ना, तो वो एम सी सी बी या फिर एम पी सी बी और एम सी बी इसके मुकाबले जो है बहुत कॉम्पैक्ट साइज का होता है, जिससे क्या है कि हमें एक कम स्पेस पे हम लोग जो है इसे लगा सकते हैं। तो ये कॉम्पैक्ट साइज के वजह से भी हम लोग contactor का यूज़ जो है आज के टाइम पे करते हैं। अब देखो क्या है कि जनरली हमें कॉन्टेक्टर्स में कुछ कॉन्टेक्ट्स देखने को मिलता है एंड ये कॉन्टेक्ट्स हमारा जो है नॉर्मल कंडीशन पे ओपन रहता है। एंड जब हम लोग contactor के A1 और A2 point में 230 वोल्ट का सप्लाई देते हैं तो इस कंडीशन पे हमारे contactor के अंदर में जो एक कॉयल है वो एनर्जाइज्ड होता है एंड अपना contactor होल्ड होता है। एंड जब अपना contactor होल्ड हो जाता है तो इस कंडीशन पे अपना जो पावर है वो एक तरफ से दूसरे तरफ जो है फ्लो होना स्टार्ट होता है, यानी कि अपना जो contactor है वो एक क्लोज सर्किट बना लेता है। ठीक है गाइस, एंड अब मैं आपको बताता हूँ एक एप्लीकेशन के बारे में। ये जो contactor है इसका मोस्टली यूज़ कहाँ किया जाता है। तो देखो, इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो contactor है इसका यूज़ 99% इलेक्ट्रिक मोटर को ऑपरेट करने में यूज़ में लिया जाता है। यानी कि इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से आप जितने भी मोटर्स को देखोगे, यानी कि जितने भी मोटर्स के जितने भी स्टार्टर्स होते हैं, यानी कि dual starter, reverse forward starter या फिर स्टार डेल्टा स्टार्टर, इन सभी में कॉन्टेक्टर्स का यूज़ होता है। एंड जिसके आउटपुट में आपका जो लोड होता है वो आपका एक मोटर रहता है। सो, ये मैं अभी आपको जितने भी बातें बताया, सबसे पहले डेफिनेशन ये एक Electrical डिवाइस है जो कि स्विचिंग के काम में यूज़ होता है। दूसरा, इसे हम लोग क्यों यूज़ कर रहे हैं, यानी कि ये कॉम्पैक्ट साइज का होता है, उसे हम लोग बहुत आसानी से माउंट कर सकते हैं। उसके बाद अपना जो contactor है वो नॉर्मल कंडीशन पे ओपन रहता है। जब हम लोग उसमें जब हम लोग contactor के कॉइल में सप्लाई देते हैं तो अपना contactor क्या है कि होल्ड होता है और अपना contactor जो है आगे सप्लाई फ्लो करना स्टार्ट करता है। एंड अंत में मैं आपको बताया कि ये जो contactor है ये मोस्ट ऑफ the cases में यूज़ होता है हमारे इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि हमारे इलेक्ट्रिक मोटर्स में देखने को मिलते हैं। और जितने भी dual starter, R dual starter, reverse forward starter and star delta starter, सभी में आपको कॉन्टेक्टर्स का यूज़ जो है देखने को मिलता है। सो गाइज, ये एक डिटेल video था what is contactor के रिगार्डिंग। अगर आपको video अच्छा लगा तो प्लीज़ video को लाइक करिए। इस video से रिलेटेड कुछ भी अगर सवाल है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपके सवाल का जरूर जवाब दूंगा। एंड video कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। सो गाइज, एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिंक मिल जाएंगे, लाइक इंस्टाग्राम, टेलीग्राम एंड इन सभी को आप जो है ज्वाइन कर लो जितना जल्दी हो सके। एंड कहीं ज्वाइन करो या ना करो, लेकिन टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जितने भी मेरे पीडीएफ्स होते हैं वो सभी मैं जो है उस टेलीग्राम चैनल पे डाल देता हूँ, आप वहाँ से जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हो। सो, अगर आपको video हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ गाइज अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करना, फिर से बता रहा हूँ। एंड इस video से रिगार्डिंग कुछ भी सवाल है कमेंट सेक्शन में कमेंट आप कर सकते हो। एंड इस प्लेलिस्ट में आपको जो दूसरा video देखने को मिलेगा वो रहेगा अपना कंपोनेंट्स ऑफ contactor, यानी कि कॉन्टेक्टर्स में कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं ना उसके बारे में बताऊंगा एंड उसके यूज़ के बारे में बताऊंगा। सो गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक अपना ध्यान रखिए।